हलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल लेटेल डिजायर पे और आज हूं में ये इजी सी स्वीट डिश लेके आपके सामने इसमें किसी भी तरह किये शुगा सीरा गैस या ओवन की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी सिर्फ एक मिक्सी की हल्प से आप इस डिश क सब्सक्राइब कर लिजे मेरे चैनल लेटेल डिजायर को और साथ के साथ नोटिफिकेशन बैल को प्रेस करना ना भूलें जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहें यह हैं इस डिश के इंग्रीडेंट्स यहां मैंने होल काजू लिया है इसका थोड़ा अच्छा होता है खाने में और यह है लगभग तकरीबन 250 ग्राम और यह मैंने लिया है पिसी हुई चीनी 100 ग्राम होल मिल्क है आपको एक से दो चम ची लगेगा और यह है मिल्क पाउडर तकरीबन यह भी 100 ग्राम है क्योंकि इसमें भी थोड़ी से मिठास होती है सबस schaffen हम काजू को मिकसी जार में डाल कर दो करना है और इसको ग्राइं करने के प्रोसे है हल्का सा पाउडर बनाना है इसको भी तुब estás तो अच्छे से चलाई और बंद कर दीजिए तो अच्छे से पाउडर इसका बनेगा अब मैं इसको एक स्टेनर की हल्प से चान लोगी इसका पाउडर पाउडर ताकि इसमें कोई गांट ना पड़े और यह जो बचा हुआ है इसको आप फैंके नहीं खीरिया हलुए में परण्यपोद आपको चान लीती है पहले से चान करका रखा है और यह है मिल्क पाउडर यह भी मैंने इसमें आटकर लिया यह पाउडर फ़ॉडर में रहे तो बहुत अच्छा होता इसमें कोई बी लंस नहीं होते हैं या किसी इवी तरह की गटलीगांट और मैंने एक चम और ये आपको 1-2 चम्मचीज में डूड डालना है दीरी-दीरी करके आप डूड डाले और इसको चलाना है आप एक संग डालेंगे तो ये पेस्ट पतला हो सकता है आपको ये ना इस तरीकी से बनाया है बहुत जाधा पतला हो ना बहुत जाधा गाड़ा अब मैंने यहां पर यह एक शीट लिये है प्लास्टिक शीट है बहुत सॉफ्ट सी किसी भी स्टेशनरी शॉप पे आपको मिल सकती है इजी ली तो ये जो शीट है इसका ये यूज ये है कि ये जो जो पेस्ट हम बनाते हैं ये हाथ से ना हमारे काफी चिपकता है इसको हमको एकसा करना है तो ये देखिए मैं इसको एक स्पून से निकाल भी नहीं पा रहे हैं दूसरी स्पून की हेल्प से मैंने इसको निकाला तो देखे कितना शाइन दे रहा है कितना सॉफ्ट हो गया एकदम से हम इसको स्पून के हैप से मिलाना हमारे लिए थोड़ा से टिपिकल हो जाता है जब हम इस शीट में रैप करके इसको जब ऐसे करते हैं इस तरीके से आपको बिल्कुल करना है यह देखे कितना शाइनी यह बिल्कुल डो जैसा लग रहा है यह बहुत ही स्मूध चिकना कोई भी इसमें गाठ नहीं होनी चाहिए आप यह ध्यान रखेगा और मैंने इसको रखा है और हलके हलके हाथ से इसको प्रेस करना है हमको इसकी एक प्लेंसी लेयर बनानी है यह देखे हलका सा मैंने यहाँ पर बेलेन का यूज किया है तक यह एक इविन प्रेस हो और यह बहुत इविन ली आपको करना है कहीं से मोटा कहीं से बतला आप ना छोड़ें इसको यह देखे आप फिंगर की हेल्प से भी थोड़ा टाइटली होगा लेकिन आप फिंगर की हेल्प से भी इसको इविन कर सकते हैं वैसे तो यह इविन मेरा बना था अगर हो भी चाहे तो आप कर सकते हैं थोड़ा सा इसको इसलिए थोड़ा सॉफ्ट यह आपको देखी पा रहे होंगे कितना सॉफ्ट है यहां मैंने यह जो चांदी का जो बरक होता है वो मैंने लगाया यहां पे आप लगा है आपके पास तो यूज कीजिए अधर्वाइज इसकिप कीजिए तो यहां हमारी यह काजु कत्री बन करके तयार है आप इसको जिस भी शेप में चाहें जो मोटा ही है वो एकदम परफेक्ट बनीती अगर आप बहुत जादा मोटी रखना चाहते हैं तो आप उसको थोड़ा सा कम इसको प्रेस करें थोड़ी मोटी लेयर बना सकते हैं यह देखिए बन करके तयार है बहुत जल्दी इजी बन जाती है अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए फैमली फ्रेंड में शेर कीजिए और कॉमेंट कीजिए तिल देन बाबाई